नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ soya malai kulfi। अब देखिए, जो कुल्फ़ी होती है वो तो ठंडी ठंडी होती है, साथ ही साथ वो मीठी होती है, पर आज जो हम कुल्फ़ी बनाने जा रहे हैं ये तीखी तो है और गर्मा गर्म है। उसके लिए गैस को ऑन करके एक बर्तन रख दे, इसमें आपको डाल देना है पानी एक से दो ग्लास जितना, और जैसे ही वो हल्का गर्म हो जाए तो इसके अंदर डाल दे एक कप सोया चंक्स यानी कि सोयाबीन, और इसे आपको पका लेना है दो से तीन मिनट के लिए। आप चाहे तो इसे तीस मिनट तक पानी में भिगो के रखें तो भी हो जाएगा, पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसे फिर छन्नी में निकाल लेना है। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिए है ब्रेड, तकरीबन मैंने लिए है आठ से दस ब्रेड के स्लाइसेस। इसके टुकड़े कर लेने और मिक्सर जार में इसे पीस लेना है। देख सकते हैं ये ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार है, इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब उसी मिक्सर जार में ये जो पकी हुई सोयाबीन है ना, वो हमें डाल देनी है और साथ ही साथ एक चौथाई चम्मच जीरा डालें, काफ़ी अच्छा स्वाद आएगा, और इसे ढककर पीस ले। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये सोयाबीन को भी अच्छे से पीस लिया है और जैसे ही ढक्कन को खोला इतनी बढ़िया खुशबू आई क्योंकि जीरा हमने ऐड किया था। अब ये पीसी हुई सोयाबीन एक प्लेट में डाल दें। इसके ऊपर आपको डालना है दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, एक बारीक कटा हुआ प्याज। इसी के साथ ना मैंने यहाँ पर ले लिया है बॉइल्ड पटेटोज़ यानी कि उबले हुए आलू। ये तकरीबन मैंने दो इस्तेमाल किए हैं, मीडियम साइज़ के, छोटे तो आप तीन से चार भी डाल सकते हैं। इसे ग्रेट करके यानी कि कद्दूकस करके डालना है। फिर थोड़े से धनिया के पत्ते, स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच इसके अंदर आपको डाल देना है भुना ज़ीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच इसके अंदर गरम मसाला डाल देना है और एक चम्मच भरकर अमूल फ्रेश क्रीम, आप घर की ताज़ी मलाई भी डाल सकते हैं, एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट, और जो हमने ये ब्रेड को पीस के रखा था ना ब्रेड क्रम्स, वो थोड़े से डाल दिए, समझ लीजिए दो से तीन चम्मच जितने डालें, और इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करना है। सच बता रही ये इतनी खाने में टेस्टी लगती है ना कुल्फ़ी, एकदम तीखी तीखी गर्मा गर्म। अच्छे से मिला लिया, इसे साइड में रख देंगे। अब ये जो बचा हुआ पीस पीस के रखा था ना ब्रेड, ये जो बचे हुए ब्रेड क्रम्स है, इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर और थोड़े से पानी के छींटे रख दिए है। इस तरह से पानी को मैंने डाल दिया थोड़ा सा, समझ लीजिए, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ज़्यादा पानी मत डालना, ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो कलर नहीं डालें, ऐसे ही इस्तेमाल करें। और दूसरी तरफ हम एक स्लरी बनाएंगे, तो उसके लिए देख सकते हैं मैंने ले लिया है दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और दो चम्मच मैदा। इसके अंदर मैंने डाल दिया आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके इस तरह से पानी डालेंगे और इसकी गाढ़ी पेस्ट बनाएंगे, मतलब ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं बनानी है, पर ये जो स्लरी है ना, ये स्लरी हम वो कुल्फ़ी के ऊपर अच्छे से लगाएंगे। उसके बाद वो ब्रेड को जो हमने कलर करके रखा था ना, वो लगाएंगे। इसलिए इस तरह से ये स्लरी बनानी है, थोड़ी सी गाढ़ी।
उसके बाद आप देखें, मैंने यहाँ पर ले लिया ये एक्स, ये जो कुल्फ़ी की आइसक्रीम की जो स्टिक आती है ना, वो मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाती है, या फिर अगर आप चोकोबार ये सब खाते हैं तो संभाल कर रख देना। इस पर ये जो हमने बनाया था मिश्रण सोयाबीन इन सब का, उस तरह से ये पूरा लगा लेना है, कुल्फ़ी का शेप दे देना है। उसके बाद ये जो स्लरी बनाई थी उसमें अच्छे से देखिए चम्मच की मदद से इसके ऊपर ये पूरी डालते जाए कुल्फ़ी के ऊपर। अब तुरंत ही आपको क्या करना है, इसको ये ब्रेड क्रम्स में डाल देना है। जैसे कि मैंने आपको कहा अगर आप कलर नहीं डालेंगे तो बस वैसे ही रखना ब्रेड क्रम्स। और ये इसी तरह से मैंने ये सारी कुल्फ़ी बना ली है। चलिए अब इसे हम फ्राई करेंगे। जैसे कि मैंने आपको कहा हमारी कुल्फ़ी गरम गरम है, तो उसके लिए मैंने तेल गरम करने रख दिया है। और जो इसके लिए तेल है ना वो एकदम अच्छा गर्म होना चाहिए। अगर ठंडे तेल में डाला तो स्वाद बहुत बिगड़ सकता है, अंदर अंदर तक तेल चला जाएगा। तो इसलिए अच्छे गर्म तेल में डालना, एकदम ऊपर से कुरकुरे हो जाए, एकदम बढ़िया कलर आ जाए, तब तक इसे फ्राई कर लेना, यानी कि तल लेना। तो तैयार है ये बढ़िया सी हमारी मज़ेदार सोया मलाई की कुल्फ़ी। इसे मेयोनीज़ या केचप के साथ खाएं, बहुत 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 ही मज़ा आ जाएगा आपको खाकर। बच्चे हो या बड़े तो ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सीख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.